दोस्तों, अडानी ग्रुप के अच्छे दिन से बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। हालाँकि अच्छे दिनों का वादा हम सबसे किया गया था कि हम सबके अच्छे दिन आएँगे, लेकिन नौ साल हो गए, अच्छे दिन आज तक दिखाई नहीं दिए कि अच्छे दिन होते क्या है। इनफैक्ट बुरे ही बुरे दिन देखने को मिल रहा है। हर बार कोई ना कोई बुरी खबर सामने आती है। लेकिन अब दोस्तों, अडानी के अच्छे दिन खत्म हो गए, बुरे दिन शुरू हो गए हैं। अब जो खबर सामने आ रही है वो भक्त मंडलियों के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि जो भक्त मुसलमानों से, उनके नामों से नफरत करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, किसी भी हद तक गिर सकते हैं, उन भक्त के लिए बहुत ही बुरी खबर है। बहुत बुरी खबर बताने वाली हूँ दोस्तों, जहाँ पर दुनिया भर से अडानी के शेयर गिर रहे हैं, उनके रुपए कम हो रहे हैं, अडानी का बैंक बैलेंस कम हो रहा है। अब अडानी अबू धाबी में मदद मांगने के लिए पहुँच गए हैं। जी हाँ दोस्तों, खबरों की बात करें तो अब अडानी गल्फ कंट्री बोले तो मुस्लिम देश, वहाँ पर मदद मांग रहे हैं कि मेरी कंपनी को बचा लो, मुझे बचा लो, मुझे कंगाल होने से बचा लो। बीबीसी की छपी रिपोर्ट की बात करें तो अडानी समूह को हिंडनबर्ग रिपोर्ट सामने आने के बाद से ही अब तक कुल पांच दशमलव छह लाख करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी रिपोर्ट के मुताबिक अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो पिछले तीन बिजनेस डेज यानी कि 25 से 27 और 30 जनवरी को हुई ट्रेंडिंग में अडानी समूह की बाजार पूंजी में उनतीस फीसदी की भारी गिरावट दर्ज की गई है। इसकी कीमत भारतीय मुद्रा में लगभग पांच दशमलव छह लाख करोड़ रुपए बताई जा रही है। अडानी समूह ने रविवार की शाम अमेरिकी फॉरेंसिक फाइनेंशियल कंपनी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर अपनी 413 पन्नों की एक लंबी जवाब दी गई है। जी हाँ, अडानी की तरफ से 413 पन्ने का एक लंबा जवाब दिया गया है हिंडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर। अडानी समूह ने अपने जवाब में इस रिपोर्ट को भारत पर हमला भी करार दे दिया था, लेकिन इसके बाद भी सोमवार को बाजार बंद होने तक अडानी समूह से जुड़ी ज्यादातर कंपनियों के शेयर्स मूल्यों में गिरावट दर्ज की गई। अखबार के मुताबिक अडानी समूह की बाजार पूंजी में सोमवार को एक दशमलव चार लाख करोड़ रुपए की गिरावट दर्ज की गई। जी हां, ये रिपोर्ट आने के बाद से अडानी समूह के संस्थापक गौतम अडानी की नेटवर्थ में काफी गिरावट देखने को मिली। इसकी वजह से वो दुनिया में दसवें नंबर से खिसक कर अब ग्यारहवें नंबर पर पहुँच गए हैं। अमीरों की जो टॉप टेन लिस्ट होती है उस लिस्ट से भी वो बाहर हो गए हैं, यानी कि उनके जो शेयर्स है वो लगातार गिर रहे हैं। अब वो दुनिया के अमीरों की शख्सियतों वाले लिस्ट में नहीं है जिनमें उनका नाम शुमार हुआ करता था दो नंबर पर, तीन नंबर पर, चार नंबर पर, अब वो टॉप टेन लिस्ट से बाहर हैं। Forbes real time billionaire list के मुताबिक गौतम अडानी इस समय अपनी अट्ठासी दशमलव दो अरब डॉलर की संपत्ति के साथ दुनिया के ग्यारहवें नंबर पर पहुँच चुके हैं। हालाँकि इस पूरे एपिसोड में अडानी समूह के लिए अबू धाबी से राहत की खबर सामने आई है, क्योंकि अब अबू धाबी के शाही परिवार से जुड़ी इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी ने अडानी समूह के एफपीओ में 3,260 करोड़ रुपए का निवेश करने का ऐलान कर दिया है। एक तरफ अडानी की डूबती नैया को तिनके का सहारा जो है वो कह सकते हैं कि मिला है, क्योंकि 3,260 करोड़ रुपए का अबू धाबी की एक जो कंपनी है उन्होंने उसमें इन्वेस्ट करने का ऐलान किया है। अंग्रेजी अखबार द टेलीग्राफ में छपी खबर के मुताबिक अगर मैं बात करूं तो अडानी समूह ने फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर के जरिए चार दशमलव पचपन करोड़ रुपए के शेयर बाजार में उतारे थे, जिसमें से अबू धाबी ने सोलह फीसदी शेयर खरीदने का ऐलान किया है। अडानी समूह के इस एफपीओ को खरीदने की अंतिम तारीख 31 जनवरी यानी कि आज है, लेकिन सोमवार के दिन का बाजार खत्म होने तक इसके सिर्फ तीन फीसदी शेयरों को खरीदा गया था। जी हां दोस्तों, हालांकि हिंदू बिजनेस लाइन ने अपनी ताजा रिपोर्ट में यह बताया है कि मंगलवार को अडानी समूह के एफपीओ में दुबई और भारत स्थित कुछ फैमिली ऑफिसों से 9000 करोड़ रुपए का निवेश किया जा सकता है। फैमिली ऑफिस से आशय उन फर्मों से है जो बेहद अमीर लोगों को उनकी संपत्ति को संभालने में मदद करती है। अखबार को सूत्रों ने बताया है कि ऐसे कई फैमिली ऑफिसेज ने अदानी समूह में अपनी रुचि दिखाई है, जिसकी औपचारिक घोषणा जल्द हो सकती है। हालांकि दोस्तों आपको ये भी बता दें कि ये निवेश अबू धाबी की ओर से 32 करोड़ रुपए के निवेश के साथ साथ एंकर निवेशकों की ओर से भी 6000 करोड़ रुपए के अतिरिक्त जो है वो होगा। वही बात करें अरबपतियों के लिस्ट में, तो अब अरबपतियों के लिस्ट में अडानी अब मैक्सिको के कोलार स्लिम, गूगल के सह संस्थापक सोगाई ब्रिन और माइक्रोसॉफ्ट के पूर्व सीईओ स्टीव बॉलमर से नीचे जा चुके हैं। अमेरिका की जानी मानी निवेश शोध फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च ने अडानी समूह पर स्टॉक बाजार में हेरफेर करने का सनसनीखेज आरोप लगाया था। इसमें कहा गया था कि अडानी समूह एक स्टॉक में खुलेआम हेरफेर करने और अकाउंट की धोखाधड़ी में शामिल था। हिंडनबर्ग रिसर्च के इस आरोप पर अडानी समूह ने कहा था कि दुर्भाग्यपूर्ण, निराधार, एकतरफा और उनके शेयर बिक्री को बर्बाद करने के इरादे से ऐसा आरोप जो है वो लगाया गया है, जो बिल्कुल गलत है। इसमें यह भी कहा गया कि अडानी समूह आईपीओ की तरफ ही फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी कि एफपीओ लॉ रहा है और इस वजह से एक साजिश के तहत कंपनी को बदनाम किया जा रहा है। ये सब कुछ अडानी की तरफ से 413 पेज के पन्नों में कहा गया था। दोस्तों हिंडनबर्ग कंपनी क्या है उसके बारे में भी आप थोड़ा सा जान लीजिए, क्योंकि हिंडनबर्ग अमेरिकी आधारित निवेश रिसर्च फर्म है जो एक्टिविस्ट शॉर्ट सेलिंग में एक्सपर्ट है। रिसर्च फर्म में कहा गया है कि उसकी दो साल की जांच से पता चलता है कि अडानी समूह दशकों से 17.8 ट्रिलियन यानी कि 218 बिलियन अमेरिकी डॉलर के स्टॉक के हेरफेर और अकाउंटिंग की धोखाधड़ी में शामिल था। रिसर्च फर्म की रिपोर्ट के मुताबिक अडानी समूह के चेयरमैन गौतम अडानी ने पिछले तीन सालों के दौरान लगभग 120 अरब अमेरिकी डॉलर का लाभ अर्जित किया था, जिसमें से अडानी समूह की सात प्रमुख लिस्टेड कंपनियों के स्टॉक मूल्य की बढ़ोतरी से 100 अरब अमेरिकी डॉलर से अधिक कमाए हैं, जिसमें पिछले तीन साल की अवधि में 819 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हुई है।
हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के अगर बात करें तो कैरिबाई देशों, यानी कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट कोरीबाई देशों, मॉरिशस और संयुक्त अरब अमीरात तक फैले टैक्स हेवन देशों में अडानी परिवार के नियंत्रण वाली मुखौटे वाली कंपनियों के नेक्सस का विवरण भी किया गया है, जिसके बारे में दावा किया जा रहा है कि इनका इस्तेमाल भ्रष्टाचार के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए और करदाताओं की चोरी को सु-, सुविधाजनक बनाने के लिए किया जाता था। ये कंपनियां इसलिए खोली गई थी जिससे अडानी को फायदा हो सके, जबकि धन की हेराफेरी समूह की सूचीबद्ध कंपनियों से भी इन तमाम लेन देन जो है वो भी की गई है। ये भी इस पूरे मामले में, इस पूरे रिपोर्ट में शामिल है। लेकिन जैसे ही अबू धाबी को लेकर खबर सामने आई, उसके बाद सोशल मीडिया पर मानो एक मसाला मिल गया भक्तों को चिढ़ाने के लिए, भक्तों को तंज कसने के लिए, नफरती चिंटुओं पर तमाचा मारने के लिए। वो तमाम ट्वीट्स आपको पढ़कर बताएंगे कि कैसे सोशल मीडिया पर एक सनसनीखेज सी खबर बनकर सामने आ रही है, जब अडानी अबु धाबी में मदद करने के लिए, मदद की मांग करने के लिए पहुंचे। उन्होंने कहा कि हमें मदद कीजिए और फिर अबु धाबी की तरफ से भी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। जरा आप इस ट्वीट को देखिए और मैं पढ़कर बताती हूं दोस्तों क्या कुछ इस ट्वीट में लिखा है। अडानी ग्रुप के एफपीओ में यूएई की रॉयल मुस्लिम फैमिली की कंपनी एचसी यानी कि आईएचसी 3260 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगी। मने अडानी भाऊ मुस्लिमों से दोस्ती गांठे, हजारों करोड़ रुपए ले, लेकिन बेचारे अंधभक्त मुफ्त में मुसलमानों से नफरत करने का झंडा उठाए घूमते रहे। ये तो नाइंसाफी है साहब। तो इस तरीके से पुनीत कुमार सिंह जो है इस पूरे मामले को लेकर ट्वीट करते हैं। निगार परवीन लिखती है कि स्टूडियो में गिरी पत्रकारिता को आसमान में ले जाकर उठाने की कोशिश की जा रही है, जहां फेक न्यूज की सरगना और दंगे फैलाने के एक्सपर्ट रात दिन लगे हों, जहां दलाल चाटुकारिता करते हो, खबरें तो उनके बस की नहीं, इसलिए इनसे पूछ लीजिए अडानी पर कब बोलेंगे, इनके चेहरे की रंगत बदल जाएगी। तो ये निगार परवीन की तरफ से ट्वीट किया गया। आगे भी एक ट्वीट करते हुए लिखती है कि अडानी का फ्रॉड पकड़ा गया, अमीरों की लिस्ट में तीसरे से सीधे ग्यारहवें नंबर पर आ गए हैं। भक्तों ने कोई ट्रेन नहीं चलाया, वो पठान में लगे रहे। अब सुनने में आ रहा है कि अबु धाबी की एक कंपनी ने अडानी के इस बुरे वक्त में साथ दिया है। चलिए समर्थन में कोई ट्रेन नहीं चलाया, खिलाफ ही चला दो, क्योंकि जिस तरीके से वो गल्फ कंट्री में गए हैं उसको लेकर तो आपको खबर चलाना ही चाहिए। तो इस तरीके से लिखा जा रहा है और लोग उन सवाल पूछ रहे हैं कि अडानी पर कब सवाल किया जाएगा, अडानी के लिए, अडानी के खिलाफ जो है कब आवाज़ उठेगी। और भक्त मंडली अब भी आवाज़ उठा लो, क्योंकि अबू धाबी में अडानी जो है मदद मांगने गए और अबू धाबी की एक फैमिली जो है रॉयल फैमिली, वो मदद को तैयार भी हो गई है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।